हेलो अब्रीवन वेलकम यूट्वर यूट्यूब चैनल पैरी स्टेडी आंलाइन क्लास नाइन सेंपल पेपर वन जो कि मिट्रम एक्जाम देलिया पर डिसकस करना जा रहे हैं जिवे आपनों पता है मिट्रम एक्जाम अपना अक्टूबर देवेच होएगा कई स्कूल इट शूड भी हेल्ड इन नुवंबर नुवंबर देवेच होना चाहिए अकॉडिंग टू सी बीसी जो टर्म वन दे एक्जाम है चाली मार्च ता होएगा जिमें तो नुपता ही है चाली मार्च दा एक्जाम है नब्बे मिंट दे सारा पेपर की होएगा अपने कोल अब अब्जेक्टिव चैप्टर के डे आँगे वन थ्री फोर सिक्स सेवन त्वेलब ते फॉर्टिन ए चैप्टर अपने कोल किया एक्जाम दे विच आँगे जिन्ने में स्कूल है सारे यां देविच अब्जेक्टिव पेपर होएगा ते ए पेपर तो अडेली किया जो आँगे जेकर जरूरत पाई तो डेकमेंट बॉक्स देविच मैसी जोए पेपर डिसकेशन दे बारे ता फिर आपा पेपर में जरूर डिसकस करांगे तो स्टार्ट करते आप पहले क्वेस्टन देना पहला क्वेस्टन की कह रहा है फ्रॉम दा चॉइस प्रॉम दा चॉइ क्व्राइम केडिए जिना दा है चीएं अथिक नमबर करो चोटे देटेबल विच वड़ा नमबर आँ रहा है यह नहीं जी करता नहीं नहीं होवेगा जेकर जेकर अपने को नहीं होदा ता पकांगे यह नंबर किया को प्राइम है ओके तो देखो दो दे टेबल वेच तेन नहीं होदा ता यह नंबर अपने को किया को प्राइम है next question question number 2 if the decimal representation of number is non-terminating non-repeating सब तो important question है यह नो टिक कर लो that is very important question exam देवेच पका सब्सक्राइब जेकर अपने को नौन टर्मिनेटिंग नौन रपीटिंग तर नंबर की उन्द है irrational नंबर हुँदा decimal expansion अपने को दो तरा दिंदी एक terminating एक non-terminating non-terminating अगे दो टाइप से है non terminating बट रपीटिंग ते non-terminating अ नान रपीटिंग जेडा terminating है वो rational नंबर हुँदा जेडा non-terminating बट रपीटिंग वो वी rational हुँदा पर जहो आगेINE आपने कोल non-terminating non-repeating वो अपने कोल हमेशा किया युददा irrational number ok आपना डाइट अंस्वर किया एर्रेश्नल नंबर next question नंबर 3 on dividing 6 अन्च्वंडवूर्ट 27 वाट टू अन्च्वंडवूर्वूर्वूर्र टूमूर्वूर्वूर्वूर्व देखो 6 ये अंडरूट 27 नो अपां 2 अंडरूट 3 नाल डिवाइड करना है ये ता डिरेक्ट कैंसल हो गया किन्ने ते 3 ते बाकी नों की लिखांगे अपां एक रूट दे थले कर लिए 27 बाए 3 इन्नों कटके किन्ना आगया 9 और 9 दा रूट किन्ना उंदा 3 तो 3 multiply 3 आंसर के ना आगया 9 इन्दे 2 आप्शन पॉसिबल है गलती नल दो आप्शन लगए वैसे दो आंसर की अपने कोल पॉसिबल है ओके 3 अंडरूट 9 भी पॉसिबल है ते 9 आंसर भी पॉसिबल है ओके तो त्या अनल आप्शन देख्यों के इवरी 2 आप्शन टिक को जन है दो आप्शन गिवर उन देया तो त्या आप आते आनल देखने केड़ा सही आएगा ओके क्योंकि यह बाई मिस्टेक क्वेस्टन देवेच आगे नेक्स्ट क्वेस्टन नमबर पॉर की क्या रहा है क्वेस्टन नमबर फॉर है कि ए ट्वेलव अंड रूट प्लस रूट टैन माइनस रूट टू इज देखो जिदा रूट वेलव इंदा प्रफेक्ट रूट नहीं दा नाई टैन दा उन्दा नाहीं टून अन्दा तभी आपने को नंबर की आगे सारे इर्रेशनल क्योंकि जबाद दो इर्रैशनल नंबर नों एड्ड करांगे माइनस करांगे म थो हमेशा की रही है इर्रैशनल नंबर हैंदे हैं तो अपने को राइट आंस्वर किया गया एन इर्रैशनल नंबर नेक्स्ट प्वेस्ट्न नंबर 5 की कहरे हैं 16 रेस्ट पावर 3 3 by 4 equal to 16 की लेख सकते हैं तू पावर 4 उपपर होल पावर किननी है 3 by 4 4 4 की होगा कट 2 पावर 3 2 पावर 3 दा मतलब की होगा एट 2 इन्टो 2 इन्टो 2 तू नो 3 टाइम्स मल्टीप्ले करना तो अपने को माइनस 2 इस स्लूइशन ओफ दिस दा वैल्यू ओफ पी तूसी की करोगे जित्थे एक से ओथे 3 पुट करोगे जित्थे वाई ओथे माइनस टू पुट करोगे ते तूसी अंसर इंदा फाइंड कर सकते ॉके सिंपल जाए जरूर उंदे चान्स है भी बहुत इंप्रेंट क्वस्टन है नों विलेख लो वैरी इंप्रेंट क्वस्टन ओके next next वुट क्वस्टन है सेमन्थ विच अफ द फॉल्विंग और पेर इस सुलूशन ऑफ इक्वेशन कंदा एच चार ओ आजेगा ओके इन दा राइट आंसवर कियाएगा डी एक्स दी वैल्यू फोर पूट करोगे य दी वैल्यू माइनस वन पूट करोगे ता अपने कोल जीरो इस इक्वल टू जीरो आजेगा सो देट विल बी दा स्लीशन ओके अपाओ नंबर पता करना है जंद यूप परे पूरी तरह की होजे जीरो होजे ओके ओपना कोल की होएगा स्लीशन होएगा नेक्स्ट नंबर एट कोस्ट ऑफ नोट भुख एक्सीद ट्वाईज दा कोस्ट ऑफ पेंग डाए टैन प्रूपीज दा स्टेटमेंट अबया स्टेटमेंट टाइब क्वेस्टन है तैनुत्यान समझ के करना है देखो नोट बुख दा कोस्ट किना एक्स पेंदा कितना है y तो अपने को लिक्वेशन की बनेंगी ओ तुसी किया खुद बना सकते ओके नेक्स्ट question number 9 equation of line passing through the origin origin ना मतलब तुसी की करोगे x the value 0 पर होगे y the value 0 पर होगे जेडा है ना चो left equal to right आगया ओई अपना किया होगा answer होगा origin चो पास करने की इंदा x the value 0 पर के देखो y the value 0 पर के देखो जे करता left equal to right आगया मतलब अपना answer किया right ओके next question number 10 the condition that the equation ax plus by plus c equal to 0 represent linear equation in two variable is देखो इन्हों represent करने एक condition केडिया देखो ना ही ता अपने कोल a 0 हो सगदा ना ही b 0 हो सगदा क्योंकि जे a 0 हो गया b 0 हो गया ता अपने कोल की रहे जेगा c equal to 0 which is not possible so right answer किया है d a not equal to 0 b not equal to 0 एक दो में चीजा जीरो नहीं हो सकती है next which of the following is irrational number एक तुसी खुद चेक कर सकते हो इन्दा answer कियाएगा अपने कोल c आएगा इन्दा answer किया आजेगा 5 by 9 ओके 5 by 9 एन्दा कियाएगा right answer आएगा next question number 13 decimal expansion of root 2 एह हम इशा की उन्दा अपने कोल non-terminating non-repeating recurring वी कहाएज इन्दे अन्दा answer किया आगा डी अब सीशा of point is positive इन अब सीशा दा मतलब उन्दा x दी value x positive कि थे उन्दा first and fourth दे बिच ओके order rate y दी value अब सीशा क्योंदी यह x दी value next if x plus 2 and 4 equal to 5 and y minus 2 the coordinate तो सीखी करोगे पहली value नो पहली value दे पुल रखोगे दुझी value नो दुझी value दे पुल मतलब x plus 2 का दे पुल है 5 दे so x दी value किरनी आगी अपने कोल 3 y minus 2 का दे पुल है 4 दे so y दी value किरनी आगी 6 so right answer किया गया third okay three and six अपने कोल किया गया right answer आगया next the mirror image of point nine minus eight in y-axis अपा mirror image असनी है देखो mirror image एक डेज अपने कोल fourth quadrant है y अपने कोल शीशा हो गया तरनी mirror image किदर बनेंगी third quadrant third quadrant दो में कि उन्दे negative तो अपने को right answer किया आगया a minus nine minus eight तो सिए त्यां रखड़ा mirror image बना नहीं कि थे y-axis नल या x-axis नल जे करता y-axis नल तो third दी sorry fourth दी image third बनेंगी third दी fourth विच first दी second second दी ओके तो जेकर x-axis अपने कोल शीशा है तो फस्ट दी fourth विच fourth दी फस्ट विच या second दी third या third दी second विच ओके next which of the following point lie in negative side of x-axis negative side of x-axis मतलब y दी value किने होनी चाहिए अपने कोल किया है उस्तों बाद आगे geometry वाल एक question शुरू हो गया अपने को lines and angle दे पहले question विच की कह रहा है angle the value देती है a the 50 degree angle a value कि नहीं है 50 degree अपने एंगल फाइंड करना है तो इंदा formula की सी अपने कोल इंदा formula B O C equal to 90 minus angle B A C divide by 2 तैथे value पर के तुस्सी answer चेक कर लो right answer किया जेगा 65 यह formula ठीक है त्या अनल समझे फॉर्मुले दे उपर question जरूर आगे एक question भी बहुत important question है इनो टिक कर लो बहुत important question है जे करता by sector बार ले पास है ते थे minus आजेगा जे बाइस अंदर ले पास है फिर थे की आएगा plus आएगा next question number 19 find the value of x x दी value find करनी है यह सारे angle केड़े ने exterior बार ले पास है ते exterior angle दा sum कितना है 360 तिनने angle दो मलाके 360 बढ़ेंगा तो अपने को right answer कितना है आएगा 130 okay next next की कर रहा है इन figure a plus b plus c plus d plus e plus f is equal to k into right angle देखो बहुत सुखा question है a b c a b c दे तिनने interior angle दा sum किनना हो गया 180 this d e f दे वड़ा भी किनना हो गया 180 180 into 180 किनना हो गया 360 so 360 नू की लिखांगे 4 into 90 so k d value किननी आगी अपने कोल 4 आगी next question number 21 question number 21 की कह रहे अपने कोल the angle of triangle are in the ratio 5 ratio 3 ratio 7 the triangle is a to see does not जिए ट्रेंगल दे ratio है अपने कोल given है ठीक है angle दे तह angle triangle की बनेंगी right बनेंगी acute बनेंगी obtuse यह तुसी क्या find कर सकते हो क्योंकि triangle दे तेन एंगल दा sum किनना होंदा है 180 ओके तह जो तुसी value find करोगे तह x दी value किननी आजेगी 12 maximum value आजेगी 84 ता अपने कोल की आजेगा acute angle triangle ओके next if one angle of triangle equal to sum of other two the triangle is जेकर एक एंगल दा sum बाकी दो दे ब्रब्र है तो करी triangle हुंदी है right angle triangle क्योंकि right angle वेच की हुंदा है एक angle 90 degree ते बाकी दो दा sum भी 90 degree ओके उस्त बाद करना one angle of triangle is 75 and difference of other two is 35 the larger of two angle देखो ट्रेंगल एक एंगल देता हुआ ता आपकी लिखांगे दो एंगल की है a plus b plus 75 का दे एक पोल आ गया 180 so a plus b दी वेल्यू किननी आगी 180 माइनस 75 मतलब जी आपका दो एंगल नूँ एड करिए तक इनना बंद है 105 बंद है ठीक है नालो ने की रख्या जे दो में एंगल नूँ अपका माइनस करांगे तक इनना बंद है 35 बंद है इनना दो मानू सॉलब कर लो स्वाड़े कोल राइट आमसर किया आजेगा 70 आजेगा दो एक्वेशना बन गया a plus b equal to 105 and a minus b equal to 35 तो लेफ्ट नूँ लेफ्ट नूँ एड कर लो राइट नूँ राइट नूँ एड कर लो बी नल बी कट्या जाएगा a दी वैल्यू आजेगी 70 ओके next in figure a b parallel to c d the value of x x दी value find करनी है बहुत सुखा question है तुसी की करोगे थो एक parallel line draw करोगे x इन दे point दे विच्च हो दी point नूँ की नाम देता m एंगल नूँ नाम देता 1 एंगल नूँ की नाम देता 2 जिड़ा 2 है ओ काद एक पॉल आ गया 35 क्यों हो आया क्योंकि यह alternate interior एंगल बनेंगा एंगल 1 प्लस 140 काद एक पॉल है 180 क्यों क्योंकि यह एंगल की है co interior ता 1 दी value किन नहीं आगी 40 डिगरी होन 40 नूँ ते 35 नूँ आड कर लो था तो अडेकोल right answer आजेगा right answer की आजेगा दा 75 ओके next each angle of triangle is equilateral triangle is equilateral triangle दा हर एक एंगल किनना हुदा 60 डिगरी next question number 26 triangle chapter दा है in the given figure measure of BAC आपा BAC दी value find करनी है होन देखो आ साइड किननी है 5 AB 5 तो एंगल opposite to equal side are equal that means ए दो में एंगल आपस दे बेच किया एकोल सो 2X plus 20 का देकोल आ गया 50 reason कि आ गया angle opposite to equal sides are equal so 2X दी value किननी है आजे कि तो आडेकोल 15 ओदो बाद value put कर लियो ता डेकोल आंसोर आजेगा BAC दा that is a 50 degree वैसे सिद्ध यह आए पर equal to 50 okay solve करनी भी ज़रूरत नहीं है next 27 in triangle BAC angle A equal to C A B B C equal to 4 A C equal to 5 A B the value find करनी है देखो triangle बनालो एक A A हो गया A B हो गया A C हो गया आ दो में एंगल आपस दे वेच इक्वल है that means opposite side वेच्वल होन गया ठीक है थ्योरम केड़ी लगी 7.3 थ्योरम जिन्दे वेच की कहनदा side opposite to equal angle are equal so A equal to C that means A B equal to B C है और B C दी value करनी है चार ता A B दी value करनी आजेगी अपने कोल चार आजेगी नेक्स्ट क्वेस्टन नेक्स्ट कॉंगूरेंसी प्रूव करना है तुसी खुद कर सकते हो जेकर प्रॉब्लम होई था comment box दे वेच कमेंट जिरूर करें हो एक क्वेस्टन दे एक्स्प्लेनेशन दित्ती जावेगी सेम क्वेस्टन 29 है आपा दसन है एंगल आर ग्रेटर है एंगल क्या होतो हो केड़ी साइड ग्रेटर होएगी तैंदे उपर की लगऊगा साइड अपोजी टू ग्रेटर एंगल इज ग्रेटर सो इन दे नालकिया तुसे नों कर सकते हो ओके सी ऑप्षिन दा अंसर आएगा उस्तो बाद एक ट्रेंगल है एबी सी एक डी एफ है कॉंगुरेंट होणगे ऐसे एस नल केड़ा आउक्जियम लगएगा ये तुसी क्या खुद कर सकते हो जेकर फिर भी कोई प्राब्लम आवे ता कमेंट बॉक्स वेच रिपलाए जरूर रूड करना है नेक्स्ट थर्टी एपने कोल हिरोईन फॉर्मुले दे उपर क्वस्टन आगे दो में दो में क्यागे चार पांद क्वस्टन आउनगे पैरीमेटर देता है एक्वी लेटरल ट्रेंगल दा एरिया फाइंड करना है एक्वी लेटरल ट्रेंगल दा एरिया की उन्दा है रूट 3 by 4 into a scale ओके एंदा अपने को नेक्स्ट एरिया आफ इक्विलेटर ट्रेंगल देता है पाणू सरी फाइंड करना है साइड देती है टू रूट 3 सेम होने फॉर्मुला दस्या उसे फॉर्मुले देऊ पर एक वस्त ना सॉलो होगा नेक्स्ट इक्विलेटर ट्रेंगल दा एरिया जित्ता है साइड फाइंड करनी है तो सीकी करोगे रूट 3 by 4 into a scale काद एक को रखोगे 16 रूट 3 दे रूट 3 ना रूट 3 कट्या गया सो एडी वेल्यू किननी आगी एट बाद चोने पैरिमेटर पुच्छा है पैरिमेटर किनना आगया 3 into साइड कर दिने तो अटे कोल अंसर आजेगा ओके हिरोइन फॉर्मला यूज कर सकते हो उस्तों बाद क्लास मार्क्स पुच्छा उन्ने क्लास मार्क्स की उन्द है इन्हा दोमानों एड करके दो नला डिवाइड कर लो सो राइट आंसर किनना आजेगा 110 नेक्स्ट पुच्छी उन उस्तों बाद उन्हें पुच्छा अपर लिमट पुच्छी हो या अपर लिमट किननी आजेगी देखो मिड़ वैल्यू जितिया छे 10 मिड़ वैल्यू किननी तिया 10 उस्तों बाद विट्स जितिया छे अपर लिमट तुसी कियां दी फॉइंड कर सकते ओके 16 नांसर चेक कर कर लो 3900 आजेगा अपने पॉल ओके उस्तो बाद next question in the class interval 10 20 20 30 number 10 किंदे चिनक्लूड हुएगा 22 30 क्योंकि last वाले चापन नंबर इनक्लूड नहीं कर दें पहले वाले चापन नंबर इनक्लूड कर दें ओके उस्तो बाद यस तो पुछ्छा अनने 370 तो लेके 390 वड़ी frequency चेक कर लो कोई number हेगा ना चेड़ा 370 ते 390 वी चाले हो वे इस पूरी लिस्ट दे विच्छों चेक कर लो 370 तो लेके 390 वी चाले कोई number है जेकर है ता लेख देओ नहीं है ता जीरो लेख देओ उस तो बाद लास्ट कॉस्टिन चाड़ी माँ अगेन आपनो number of classes पुछा है interval किनने बन गे ओचीजा दस नहीं आपाँ ओ तुसी क्या बना के दस सक देओ interval किनना अपने को पूरा पेपर दी डिसकेशन सैंपल पेपर नंबर वन नेक्स्ट बहुत जल्दी दो तेन देन आदेवेच आपाँ सैंपल पेपर नंबर 2 अपलोड करांगे जे किसे नों प्राबलम आवे ता comment box देवेच comment करके पुछले आव दी प्राबलम तो नों प्राब्लम दा डिसक जरूर किता जावेगा ओके थैंक यू वेरी मच्च